भारत से पाकिस्तान गई अंजू पर cm yogi का बड़ा ऐलान। अंजू के फातिमा बनने पर क्या बोल गए cm yogi? सुनिए लखनऊ में बैठकर पाकिस्तान गई अंजू पर योगी ने क्या कहा। पाकिस्तान से सब कुछ छोड़कर अवैध तरीके से भारत आई seema haider और भारत से पाकिस्तान जाकर शादी करके अंजू से फातिमा बनने वाली nasrullah की प्रेमिका के हर जगह चर्चे हैं। बता दें कि पति से झूठ बोलकर अपने फेसबुक फ्रेंड से मिलने पाकिस्तान जाने वाली अंजू पहले से ही शादीशुदा है और उसके दो बच्चे भी हैं। लेकिन जब वो पाकिस्तान गई तो वहां फिर निकाह किया और इस्लाम कबूल कर लिया। इसी बीच अब उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने अंजू को लेकर बड़ा बयान दिया है। दरअसल एक इंटरव्यू के दौरान cm yogi आदित्यनाथ से अंजू से जुड़ा सवाल पूछा गया, जिस पर cm yogi आदित्यनाथ ने कहा कि ये दो देशों से जुड़ा मामला है, सुरक्षा एजेंसियां जांच कर रही हैं, जांच रिपोर्ट के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
एक अ, अ, भारत से भी एक लड़की जो है वो अ, पाकिस्तान चली गई और उसने भी अपना धर्म परिवर्तन किया।
वो देख रहे हैं, सुरक्षा एजेंसियां उसको देख रही हैं। दो देशों से जुड़ा हुआ मामला है और संबंधित एजेंसियां इसमें काम कर रही होंगी।
वहीं पाकिस्तान गई अंजू की बात करें तो वहां पर उसे एक बिजनेसमैन ने फ्लैट और ढेरों गिफ्ट तोहफे में दिए हैं। इसके अलावा अंजू को पाकिस्तान की पांच-पांच कंपनियों से जॉब के लिए ऑफर भी दिए गए। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान तो दाने-दाने के लिए मोहताज है, लोगों को एक वक्त का भी खाना नसीब नहीं हो रहा, लेकिन अब उसी पाकिस्तान में भारत से भाग कर गई अंजू पर दौलत क्यों बरसाई जा रही है? ऐसे में पाकिस्तानी साजिश का शक और गहराता जा रहा है। इसी बीच cm yogi आदित्यनाथ ने पहली बार अंजू पर प्रतिक्रिया दी है और रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई का भरोसा दिया है। सुनिए उन्होंने अंजू और seema haider को लेकर क्या कुछ कहा है।
जी, आपने पाकिस्तान का ज़िक्र किया योगी जी। अ, एक और अ, बात चर्चा में आई है, वो seema haider का जो केस है। अ, उन्होंने अपील भी किया है योगी जी और मोदी जी आप दोनों मुझे वापस मत भेजिए, मैं पाकिस्तान वापस नहीं जाना चाहती। पबजी के माध्यम से ये रिवर्स लव जिहाद कहा जा रहा है, कुछ लोग अ, इसे वो टर्म दे रहे हैं।
देखिए, ये सुरक्षा एजेंसियां उसको देख रही हैं और जो भी रिपोर्ट आएगी उसके अनुसार बाद में उसमें विचार करेंगे।
एक अ, अ, भारत से भी एक लड़की जो है वो अ, पाकिस्तान चली गई और उसने भी अपना धर्म परिवर्तन किया।
वो देख रहे हैं, सुरक्षा एजेंसियां उसको देख रही हैं। दो देशों से जुड़ा हुआ मामला है और संबंधित एजेंसियां इसमें काम कर रही होंगी।
अ, सर एक अ, मैं सवाल पूछूंगी कि अ, साउथ एशिया में भारत का रोल आप क्या विजन करते हैं कि क्या होना चाहिए? क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि हम विश्व गुरु का जो अ, सपना देख के त- चले हैं वो थोड़ा ओवर एम्बिशियस है। तो साउथ एशिया में और ग्लोबली आप, आपका विजन क्या है भारत के लिए?
देखिए, मैंने कहा ना, पिछले नौ वर्ष में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भारत, भारत ग्लोबल लीडर के रूप में स्थापित हुआ है।
कोई संदेह नहीं कि प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में अगले तीन वर्षों के अंदर भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित न हो जाए, जरूर होगा। दुनिया के अंदर भारत की अपनी एक पहचान बनी है। भारत के बारे में लोगों के दृष्टिकोण में बदलाव आया है और जो भारत के बारे में कहा जाता था, आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में वह साकार हो रहा है।
सर, अ, अंत में एक सवाल ज़रूर पूछूंगी, अ, क्योंकि ये महाराष्ट्र सदन में हुआ था कि, अ, अ, एक विधायक ने कहा था कि, अ, जो नारा चल रहा है कि, अ, भारत में रहना होगा तो वंदे मातरम कहना होगा, और उनके मज़हब में ये, ये उन्हें परमिशन नहीं देता कि आप खुदा के अलावा किसी और के, अ, बारे में आप सिर झुकाएं किसी और के सामने।
देखिए, देश संविधान से चलेगा, मत और मजहब से नहीं। देखिए, मैं ईश्वर का भक्त हूँ, ईश्वर में अगाध निष्ठा रखता हूँ, लेकिन किसी पाखंड में विश्वास नहीं करता हूँ। आपने देखा होगा, जब मुझे हमारी नौकरशाही ने कहा कि नोएडा लोग नहीं जाते, चीफ मिनिस्टर को नहीं जाना चाहिए, मैं उसको उल्लंघन करके नोएडा गया, कई बार गया, आधा दर्जन बार जा चुका हूँ। दूसरी बार मुझे कहा गया कि रात्रि में सीएम को बिजनौर में निवास नहीं करना चाहिए, तो मैं जानबूझ करके वहाँ रुका और मैंने पूछा, मैंने कहा भी क्यों नहीं निवास करना चाहिए? तो उन्होंने कहा साहब दोबारा सीएम नहीं बन सकता है। तो मैंने कहा मैं दोबारा भी सीएम बनूंगा, चिंता मत करो।